दुनिया भर में कोरोना वाइरस का संक्रमन बड़ी ही तेजी से फैल रहा है ये वाइरस हर जगें पर अपनी पगड मजबूत करता जा रहा है और लोगों को अंदर से धीरे धीरे खोखला गरता जा रहा है दुनिया भर की सरकारों द्वारा एहतियात बढ़ते जा रहे हैं लेकिन कोरोना के मरीजों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है और इसी बीच हम आप सभी के लिए एक राहत भरी खबर लेकर आए हैं ये बात तो आप सभी जानते ही होंगे कि 23 मार्च को देश के प्रधान बंतरी नरिंद्र मोधी ने लोगडाउन का आदेश दिया था ताकि लोग घरों से बाहर ना निकले और इस वाइरस से बच सके वहीं दूसरी और हमारे देश के विज्ञानिक भी इस बिमारी से निपटने में लगे हुए हैं जहां एक और कोरोना वाइरस से लोगों को बचाने के लिए दुनिया भर के साइंटिस्ट खोज करने में लगे हुए हैं तो वहीं भारत के विज्ञानिक भी इस वाइरस को एक बड़ी चुनोती समझते हुए इसका सामना कर रहे हैं। कड़ी मेहनत कर रहे हैं। बड़े स्तर पर टेस्टिंग चल रही है और उमीद की जा रही है कि देश जल्द ही कोरोना पर बड़ी सफलता हासिल कर लेगा। जानकारी के लिए बता दें कि IIT दिल्ली ने कोरोना वाइरस के लिए सबसे सस्ती किट तयार कर ली है। जरूरत है तो बस अप्रूवल की जिसके बाद ये किट मार्किट में उपलब्ध होगी। जी हां मीडिया रिपोर्स में ये बात सामने आई है। वहीं ये भी सामने आया है कि ये कोर्स वदेशी किट तयार की जा रही है जिसकी कीमत होगी 500 रुपे और इस पर तेजी से काम किया जा रहा है। हाल फिलहाल कि अगर बात की जाए तो मार्किट में जो किट उपलब्ध है उसकी कीमत है 1000 रुपे। जाहिर सी बात है कि जब मार्किट में सस्ती किट उपलब्ध होगी तो आम जनता भी इसे अफोर्ड कर पाएगी जिससे लोगों को राहत मिलेगी। बताते चले कि कोरोना के मरीजों का सबसे पहले PCR किया जाता है PCR यानि की Polymerase Chain Reaction और ये जानने में 24 घंटे का समय लगता है कि मरीज को कोरोना है या फिर नहीं। बहराल अब एक और जहां हमारे देश के साइन्टिस्ट और लैब कार्य करता आम जनता की सहूलियत के लिए दिन रात लगी हुए हैं तो ऐसे में हमारा भी ये फर्ज बनता है कि हम देश हित के लिए अपने घर में ही रहें और सुरक्षित रहें। इसी तरह की खबरों के लिए हमारे चैनल यू न्यूस को जरू सब्सक्राइब करें ताकि आप तक पहुंचता रहे हमारा हर लेटिस्ट अपडेट।